प्यारे दोस्तों आप सारा दिन कम्प्यूटर पर बैठे रहते हैं माउस और कीबोर्ड पर उंगलिया टकराना भले ही आपके काम का हिस्सा हो लेकिन इसका जोर आपकी कलाईयों पर पढ़ता है कम्प्यूटर पर अधिक देतक काम करने से कलाईया दर्ध करने लगते हैं और साथ ही कारपल टरनल सिंड्रोम भी हो सकता है इसलिए हम आपको बता रहे हैं कलाईय के दर्ध के लिए घरे लूख चार बेशक अगर आपको इस बात का अबास हो कि आपकी कलाईयों में दर्द की वज़े अधिक गंबीर है तो आपको डोक्टर के पास जाना चाहिए लेकिन इससे पहले आप पांच असान गरिलू उपाए अजमा सकते हैं जिनसे आपको कलाई के दर्द में आराम मिल सकता है हाँ अगर आपको चोट या किसी अन्ने कारण से कलाई में दर्द हो रहा हो तो बहतर होगा कि आप चिकच्चक के पास जाकर अपना इलाज कराएं अपनी कलाईों का अधिक इस्तमाल ना करें हालाकि सुनने में यह बहुत आसान लगता है लेकिन ऐसा है नहीं क्या आप जानते हैं कि अधिकतर लोग कलाईों पर पट्टी बांद कर अपने रोज मर्रा की कामों में लगे रहते हैं इसे उनकी कलाईों पर और अधिक दवा पड़ता है बेशक्त आपका सबसे पहला कम अपनी कलाईों को ठीक करने का प्यास करना होना चाहिए आपकी कलाई को अराम की जरूरत है ठीक वैसे ही जैसे आपके सरीर के बाग की अंगों को चोट या जखम के बाद अराम की जरूरत होती है अपनी कलाईयों को अराम दे और देखें यह कैसे काम करता है अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी कलाईयों में लगाता चोट लगती रहती है तो आपको अच्छी क्वार्टी की बेंडे जवानने की जरूरत है इसके साथ ही आप चाहें तो कड़ा बेंड भी बान सकते हैं यह बेंड आपको किसी भी दवा की दुकान से मिल सकता है झाल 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 जरू से जरू कॉमेंट करें और अपने सबी समच्चाओं को मुझसे साजा करेंगी इसी उमीद के साथ नमस्कार बेनों जैहिंग करेंट